Hello everyone, welcome to my channel Abhay Shukla tech. छात्रों, आज के इस वीडियो में आपको aktu से आए छह बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट की जानकारी देने वाला हूं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। छात्रों, जो पहला अपडेट है वह है regarding time limit for completion of course for session 2022 and 23। Second update होगा छात्रों regarding final examination schedule for odd semester 2022-23 phase 1, जो आप लोग के लिए जाना बहुत ही जरूरी है। तीसरा अपडेट होगा छात्रों regarding provide detained student list for odd semester 2022-23। जो फोर्थ अपडेट होगा छात्रों वह होगा regarding date extension of fill examination form for odd semester 22-23। Fifth update होगा छात्रों वह होगा regarding submission of sessional and practical marks. और जो लास्ट अपडेट होगा छात्रों वो वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा कि आपका स्पेशल कैरी ओवर result कब तक जारी हो सकता है। साथ ही आप लोग जिन साथ ही जिन छात्रों का result जारी नहीं हुआ है उनको फॉर्म एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। चलिए बात करते हैं अपने पहले अपडेट की। शैक्षिक सत्र 2022-23 के विषम सेमेस्टर स्नातक एवं परास्नातक के रेगुलर तथा कैरी ओवर विषयों की प्रथम चरण की परीक्षाओं का संशोधित एवं फाइनल परीक्षा कार्यक्रम जारी किए जाने के संबंध में है। छात्रों, जो 2022-23 के विषम सेमेस्टर का एग्जामिनेशन शेड्यूल जारी किया गया था, टेंटेटिव एग्जामिनेशन शेड्यूल, अब उसको फाइनल कर दिया गया है। आप लोग की परीक्षाएं 4 जनवरी 2023 से दिनांक 25 जनवरी 2023 तक ऑफलाइन मोड में आयोजित कराई जाएंगी और आप यहां पर अपना एग्जामिनेशन शेड्यूल देख चेक कर सकते हैं कि आपका एग्जाम किस तारीख को होगा और उसकी टाइमिंग क्या है। आपको अगर यह एग्जामिनेशन शेड्यूल डाउनलोड करना है तो आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके ज्वाइन करिए और आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। अब दूसरा जो बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है सभी छात्रों के लिए वह यह है कि शैक्षिक सत्र 2022-23 के विषम सेमेस्टर के परीक्षा फॉर्म भरे जाने की तिथि तथा परीक्षा शुल्क जमा किए जाने की पुनः तिथि विस्तारित किए जाने के संबंध में है। तो अब आपके एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने की जो लास्ट डेट है वह 1 जनवरी 2023 तक विस्तारित कर दी गई है। वहीं पर पेमेंट की डेट अब 2 जनवरी 2023 से बढ़ाकर 10 जनवरी 2023 तक कर दी गई है। यानी कि एग्जामिनेशन फॉर्म अब आप 1 जनवरी 2023 तक फिल कर सकते हैं और उसका पेमेंट 10 जनवरी 2023 तक कर सकते हैं। छात्रों, तीसरा अपडेट है सत्र 2021-22 के विषम एवं सम सेमेस्टर स्नातक परास्नातक परीक्षा के विभिन्न पाठ्यक्रमों के छूटे अपूर्ण प्रयोगात्मक परीक्षा प्रोजेक्ट तथा आंतरिक अंकों को पुनः ईआरपी पर अपलोड किए जाने के संबंध में है। यानी कि जिन भी छात्रों का अभी इंटरनल मार्क्स अभी तक अपडेट पोर्टल पर नहीं किए गए हैं तो पोर्टल पुनः खोला जा रहा है। 30 दिसंबर 2022 को अपराह्न 4 बजे तक ईआरपी पोर्टल खोला जा रहा है। जिन भी छात्रों के इंटरनल मार्क्स अपडेट नहीं किए गए हैं तो अपडेट कर दिए जाएं, ऐसा कॉलेजों को निर्देशित किया गया है। छात्रों, जो चौथा और बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट यह है कि विश्वविद्यालय से संबद्ध संस्थानों के छात्र छात्राओं के पाठ्यक्रम पूरा करने हेतु एक अंतिम अवसर दिया जा रहा है। यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, मैं पूरा पढ़ने वाला हूँ। उपरोक्त विषय के संबंध में अवगत कराना है कि विश्वविद्यालय के साथ 2022-23 में कतिपय छात्र छात्राएँ बीमारी अथवा अन्य किसी कारणवश विश्वविद्यालय की निर्धारित व्यवस्था के अनुसार समय से अपना पाठ्यक्रम पूर्ण नहीं कर पाए हैं। ऐसे सभी छात्र छात्राओं द्वारा पाठ्यक्रम पूर्ण करने हेतु किए गए अनुरोध को विश्वविद्यालय के सक्षम स्तर द्वारा स्वीकृति प्रदान करते हेतु प्राप्त अनुमोदन किया गया है, जिसका विवरण तालिका में उपलब्ध है। यानी कि पाठ्यक्रम का नाम है, प्रवेशित छात्रों का वर्ष है और अगर उस समय वो अपनी डिग्री कंप्लीट नहीं कर पाए हैं तो उनको एक चांस दिया गया है। तो जो पांचवा अपडेट है वह डिटेन स्टूडेंट्स की लिस्ट को लेकर है। शैक्षिक साल दो हज़ार बाईस तेईस के विषम सेमेस्टर स्नातक और परास्नातक के रेगुलर तथा कैरी और विषयों की प्रथम चरण की परीक्षा में संस्थान स्तर पर किए गए डिटेन छात्र छात्राओं की सूची उपलब्ध कराए जाने के संबंध में, यानी कि यह सभी कॉलेजों के लिए नोटिस है कि जो भी छात्र डिटेन किए गए हैं उनकी ईआरपी लॉगिन पर डिटेल्स आप अपलोड करिए। किसी भी कारणवश डिटेन किया जा सकता है उनके मिसबिहेव को लेकर या फिर अटेंडेंस को लेकर। तो छात्रों ये रहे आज के पांच महत्वपूर्ण अपडेट। अब लास्ट अपडेट ये है कि स्पेशल कैरी ओवर के छात्रों का result कब जारी किया जाएगा, क्योंकि काफ़ी लेट हो चुका है। कि जो विषम सेमेस्टर के एग्जाम है वो 4 जनवरी से स्टार्ट होने वाले हैं, तो इससे पहले हर हालत में result जारी कर देगा AKTU। तो अब 2 से 3 दिन का वेट और करिए, आप लोग का result जल्दी आने वाला है। अब छात्रों मेरा वीडियो के एंड में लास्ट मैसेज है उन छात्रों के लिए जिनका result जारी नहीं हुआ है, उनको एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब तक आप लोग का result नहीं आ जाएगा examination form फिल करने की डेट एक्सटेंड होती रहेगी। और जिन छात्रों ने एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर दिया है वो अभी पेमेंट बिल्कुल भी मत करें। जब आपका result आ जाए तो अगर आप पास हैं तो एग्जामिनेशन फॉर्म को डिलीट कर दें और अगर आप फेल हैं तो पेमेंट कर दें। फिलहाल आज की इस वीडियो पर बस इतना ही। Wish you all the best, keep watching and subscribe channel for more videos. Thank you.